कि इस टार्ट करें तो दोस्तों पहले हम इसको जो स्टार्ट नहीं हो रहा इसमें तो हम पहले क्या करेंगी इसका जो तेल की सप्लाई है इसमें क्या है कि अभी पानी चला गया था ऊपर से नीचे बारीसवाला उपसे पहले हम इसको चपलाई तेल की सप्लाई क्योंकि इस पियोगे मेरेह साब से नहींiled की मैंने अभी अपने हांत लगा के पता चल जाता है कि आ रहा है कि नहीं सबसे पहले मैं देख लेता हूँ कि आ रहा है कि नहीं कि जैसा भी रुमा भाई तो इसे हैंड लगा तो आप देख सकते हैं तो तेल की सप्लाई है यह नहीं आ रही बिल्कुल भी तेल की सप्लाई नहीं आ रही थी तो मैंने सुचा पंप में कोई मसला होगा इस्टार्ट हो जाएगा पर ऐसा कुछ नहीं था बहुत सी आपको इसमें जानकारी सीखने को मिलेगी बहुत जादा दिक्कत आई है बहुत जादा टाइम लगा है इस इंजन में तो दोस्तों क्य मैं क्या करता हूं कि यहां से खोल लेता हूं इसको नली को और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं फिर नली में तो तेल फुल है बिल्कुल फुल है पर हम देखेंगे कि तेल जो है पंप तक क्यों नहीं जा रहा तो चलिए मैं पहले ये खोलता हूँ फिर आपको आगे दिखाता हूँ तो दोस्तों इसमें तेल नहीं आ रहा क्योंकि इसमें तेल भरा है देखते हैं मैं आगे इस वाली को खोलूँगा फिर इस वाली को फिर पता चलेगा कि क्या कौन से नली जाम हो चुकी है तो दोस्तों इसमें तेल नहीं आ रहा क्योंकि इसमें तेल भरा है देखते हैं मैं आगे इस वाली को खोलूँगा फिर इस वाली को फिर पता चलेगा कि क्या कौन से नली जाम हो चुकी है जाम हो जाते हैं जब 20 महीने इंजन खड़ा रहता है तो फिल्टर जो है बहुत जादा जाम हो जाता है यानि यह समझो कि जाम हो जाता है वो फिर तेल की सप्लाइज बंद हो जाती है जो इसका तेल है दोस्तों ये आने लगा है मैंने फूंक दिया था तो आने लगा है अब इसके बाद दोस्तों मैं इसको नली को लगाता हूं और इसके बाद देखते हैं कि पंप में कोई दिक्कत आती है कि नहीं और देखते हैं बहुत से दिक्कते आई हैं दोस्तों इसमें और बहुत सी आपको नुद जानकारी सीखने को मिलेगी सो मैं इसको टाइट करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ जो एर है वो मैंने नली लगाने के बाद एर जो है निकाल लिया यहां से यह देखे टेल आ रहा है यहां पर खैकर बहुत जादा निकाल राइस के बाद मैं इसको टाइट करता हूँ फिर आगे देखते हैं कि तेल पंप उठा रहा है नहीं तो फिर फिर पंप खोलेंगे अधे अधे और यह कुच्छू नहीं है प्रूपन। कर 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 आज़ी दाबर रही जाए कर आज़ी आज़ी वह का है ना कि वह थोई पानी चला गड़ा है तो नाम आ तो यसीदी ज्यालो महरे जाए एर खीर लीनर माद देगर गड़ान, नाम बाद मोगे प्रिखाव कर दोहां दोते ही का ताबर है तो दोस्तों इसमें जो एयर है यह फास चुपा था हलाकि मैंने पहले जो आपने देखा होगा पीछे वीडियो करके देखें तो जो यहां से है यह बावर्स यानि मतलब हवा जैसे तेल निकलता है और इसके बाद हमने नोजल तक तेल फिर पहुंचाया है और क्या किया है कि नोजल को धुरसा धीला कर लिया है जिसे पंप में धुरसा लोड कम पड़े तो पंप में अगर ज्यादा खराब होता है तो नोजल को धुरसा धीला करने से जो पंप में लोड है वो कम हो जाता है तो नोजल तेल देने लगता है और क्या होता है कभी-कभी नोजल जाम भी जरुकाएं दोस्तों जब इंजन वह दिन बाद श्टार्ट करते हैं, तो हम एयर तो निकाल देते हैं, तो फिर क्या होता हैю, जब हम इयर निकल जाता है। तो उसमें air फांस जाता है, एयर को हम निकाल भी देते हैं, तो फिर क्या होता है कि जो filter होता है, filter बहुत सूखा होने के कारण filter जो है air बनाने लगता है, जब engine start होता है, तो जो pump में है load जादा परता है, तो जो air है वो pump में आके अटक जाता है, तो start होने के बाद जो engine है वो बंद हो जाता है अपने आप सो स्टार्ट होने के बार इंजन अगर आप बंद हो रहा है तो आप एक बार एयर जरूर चेक कर लिए कि क्योंकि क्या होता कि जब हम इंजन स्टार्ट करते हैं जब थो असा मतलों बंद हो जाता है जब और थो असा रनिंग लेने के बाद जो है तेल नोजल जो फिर से साउंड देने लगता है तो यही आपको चीज चेक करनी है यही छोटी छोटी चीज़ें होती है जो दिक्कत दे देती है तो दोस्तों यह इंजन बिल्कुल परफेक्टली चल दा है इसमें कोई दिक्कत नहीं मैं आपको और दिखा देता हूं पानी भी हम इसको उठवाने माले हैं इसके बाद आपको दिखाते हैं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और दोस्तों हमारी चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना तो इसके बाद मैंने इसको टाइट कर लिया थो सब्सक्राइब कर लेंगे हलागी नोजल का नया लगाया था उसने अब तेटेगी अब ये नोजल का एक साउंड सुन सकते हो और इस परे जो है बिल्कुल बहतरीन हो गया और अभी मैं स्टार्ट करने के बाद हलका सा और टाइट कर दूंगा जिससे मतलब देखूंगा इन अगर आप डाउन आप डाउन हो रहा है तो इसको आउट आइट करूंगा हलका सा अगर बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है बाकि इस परे इसका बढ़िया साउंड भी आप नोजल का सुन सकते हैं तो चलिए मैं इसको लगाता हू झाल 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 झाल